सो हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका आपकी चुप चैनल माई एक्जाम सॉलिशन में आज की वीडियो में हम देखेंगे MSO 002 Research and Methodology and Methods की Solve Assignment बीस से किस तक के लिए यानि कि इस इन इस्टूडेंट्स ने जुलाई 2020 में एड्मिशन लिया है यानिमेंट के वल उन्हीं स्टूडेंट्स के लिए है और अगर आपको इन इस्टूडेंट का पीडियाफ चाहिए तो आप हमें कॉंटेक कीजिए कॉंटेक नंबर में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रवाइट कर दूंगी and otherwise जब मैं आपको को स्लूडिशन दिखाउं तो आप एजली वीडियो को पॉस करके आप उन अन्हालूशन को कर सकते हῖ स्टूडेंश अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आने वाली वीडियोolly के लिए या अपके शानल को सब्सक्राइब करें and bell icon को बज़ाना ना भूले तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखने हैं अपने free solve assignment तो यह देखिए students MSO002 के solve assignment है आपके basic किस तक के लिए तो यहाँ पर देखिए students आपको आपकी assignments related up information दे रखिए जैसे की आपकी assignment का course code किया है तो course code है MSO002 ठीक है यहाँ पर आपको paper name भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा and answer question from both the section यहाँ पर आपको दो sections आपको देखने को मिलेंगे section A and section B तो यह देखिए आपका section A है यह देखिए section A and section B यहाँ पर section B में आपको बोला गया है write a research report on any one of the following topics in about 3000 words यानि कि आपको यहाँ पर तीन topics दे रखे है तीन रिपोर्ट आपको दे रखे है इन में से आपको केवल एक ही रिपोर्ट पर research करने है और जो topic है वो आपको 3000 words में आपको लिखना है ठीक है 3000 words में आपको एक report ready करने है इसमें से एक topic को लेकिए तो यह देखिए तो यह देखिए students आपके section 1 का question number 2 है यह देखिए question number 3 so students अगर आप चाहें तो आप वीडियो को post करके आप इन answers को लिख भी सकते है देखिए कि अच्छी तरी किसे हमने जो answer है वो यहाँ पर explain कर रहा है content wise अपने answer को explain कर रहा है content बहुत important होता है आपके assignment में और चाहे वो assignment में और आपके exam में ठीक है आपकी जो भी answers है वो आपको content wise explain करने होते है देखिए section B में आपको बोला गया था किसी एक topic पर आपको लिखना है तो वो भी 3000 words में तो यहाँ पर question number 2 है reverse migration of labor यह देखिए general cause and work conditions अब हुआ कि we do तो स्थूरींस यही पर आपके जो assignment है वो complete होते हैं और अगर आपको इन assignment को लिखना है अब इसली वीडियो को पॉस करके आप इन assignment को लिख भी सकते हैं and otherwise अगर आपको इन assignment का PDF चाहिए या फिर आपको किसी other subject की assignment का PDF चाहिए तो आप हमें contact कीजिए contact number में आपको description box में provide कर दूँगे and videos related आपको कोई भी doubt है, कोई भी confusion है या फिर कोई भी question आपको समझ में नहीं आ रहा है तो भी आप मुझसे comment करके पूछ सकते है so students, आच्छी वीडियो में हमने देखा MSO002 के solve assignment basic किस्टक के लिए so students, अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को do like, share and comment करे and अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं आप मेरे वीडियो को first time देख रहे है तो चैनल को subscribe करे and bell icon को बचाना ना भूले